थोड़ा सा इदर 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 फेस उपर कीजिए हाँ ये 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 थोड़ा हाथों को फेस के उपर आप बहुत बढ़िया अब आप दोनों एक दूसरे के गले में बाहे डालिए हाँ ये बिल्कु ठीक ओक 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 आपकी फोटोस क्लिक हो गई है आहा मिस्टर अशूप ये फ फोटोग्राफर समझ गया था कि तुम्हें और मुझे थोड़ा सा अकेले में समय चाहिए इसलिए बहाने से चला गया थोड़ क्या हर कोई कबाब में हड़ी थोड़ी बनता है वैसे दीपा की अशूप का चेहरा एक तरफ से जला हुआ क्यों है उसे देखते है मैं तो बह करी देगा वैसे यह फोटोग्राफर है कहां आऊ जरा चल कर उसे ढूंडते है दीपाक बहुत डर लग रहा है यहां तो बहुत अंधिरा है अरे क्यों डर रही हो मैं हो ना तुम्हारे साथ अचानक प्रिया और दीपक अलग हो जाते है प्रिया एक कमरे में बंद हो जाते कौन है वहां सामने आओ जैसे ही साया सामने आता है प्रिया डर जाती है वो साया कोई और नहीं बंकि अशोग था अशोग एक पिशाज का रूप ले लेता है और अपने खुनी पंचो से प्रिया की गर्दन दबा देता है प्रिया की वही मौत हो जाती है उधर दीपक मंगेतर प्रिया दौरों यहां अशोग नाम के एक फोटोग्रफर के साथ आये थे उसी नहीं ये हॉंटिट प्ले सजेस्ट किया था पर अशोग गया भे मेरी प्रिया तो मझे चोड़ कर चली गई मझे कुछ समझ नहीं आ रहा ये सब क्या हुआ ठीक है मिस्टर दीबग जै किसी वहशी जानवर के लग रहे हैं ये किसी मामुली इंसान के हाथों के निशान नहीं है गर्दन को बुरी तरह हूनी पंजों से दवाया गया है शायद अब ठीक कहरें डॉक्टर इससे पहले भी दो केस इसी तरह के इस शहर में हुए हैं और उन दोनों केसे में भी वो क पल थे और एक फोटोग्राफर के साथ ही यहां आये थे फोटोग्राफर घायब था और लड़की का ही खून हुआ था वो भी इसी तरह से सरब तो लगता है मिस्टर जोसफ को आना ही पड़ेगा वही इस केस को सुलजा सकते हैं ठीक है तो चलो मिस्टर जोसफ के पास ही च पूशिश करता हूँ अशुक जी में बहुत बड़िया फोटो किचवानी है कोई अच्छा सा प्लेस बताइए तागे मैं अपनी गल्फ्रेंड के साथ कुछ यादगार फोटो किचवा सकूँ रोहित यह फोटोग्राफर देखने में कितना बदसूरत है तुमें कोई और पूटो किचवाना चाहते हो मुझे इसे देखकर धिरना रही है अरे यह फोटोग्राफर बहुत सस्ते में मान गया है बाकी सब तो बहुत महेंगी थे और ऊपर से मैंने सुना है यह शहर का फेमस फोटोग्राफर है यह जगह का एड्रेस है अब टाइम पर पहुंच जान को रात के 12 बचे हांटेड प्लेस पर बुलाता है अशोक मैंने सुना है तुम रात में ज्यादा तर फोटोग्राफी करते हो इसके पीछे क्या कारण है मुझे अंधेरा पसंद है यह कोई पागल फोटोग्राफर लगता है शालिमी दीरे बोलो वो हमें देख रहा है अशो फोटो खीचते समय तो एकदम इसकी बोली में फरक आ गया अशोक उन दोनों की फोटो खीच लेता है कुछ देर बाद वो बहाने से वहां से जाता है और फिर से वो लड़का लड़की उसे ढूरते है यह फोटोग्राफर कहा चला गया कहीं दिखाई नहीं दे रहा आओ हम क्योंकि मिस्टर जोसिफ के द्वारा पेहनाया लौके शालिनी के गले में था जिससे वो पिशाश जर कर दूर हर जाता है यह सब माया जाल मिस्टर जोसिफ का ही बिचाया हुआ था टैंक्यू शालिनी आपने और राहुन ने अपनी ड्यूटी बहुत अच्छी तरह निभाई है आप दोनों ने अपनी जान पर केल कर अपना फर्ज निभाया है अब आप दोनों बेफिक्र रहिए इस पिशाश को मैं सीधा करूंगा अब बताओ तुमने ये सब क्यों किया और तुम कपल जोरे को ही अपना शिकार क्यों बनाते हो इनसे तुमारी क्या दुश्मनी है मैं किसी भी कपल जोरे मैंसे एक लड़की को जिन्दा नहीं छोड़ता क्योंकि एक लड़की नहीं मेरा मज़ा खुडाया था बच्पन में मेरे चेहरे पर एक बार एक हाथ से में गर्म तेल गिर गया था जिस कारण सब मेरे से नफरत करते थे कोई भी मेरे से ठीक देंग से बात नहीं करता था मुझे फोटोग्राफी करना अच्छा लगता था इसलिए मैं फोटोग्राफी करता था एक दिन मैं एक कबल की फोटोग्राफी कर रहा था तभी एक लड़की ने मेरा बहुत मजाग उड़ाया पंकज ये तुम किस फोटोग्राफर को ले आई हो इसके खुद की शकल तो है नहीं भुना हुआ पकोड़ा लग रहा है कि हमारी क्या फोटो खीचेगा मैडम किसी का मजाग नहीं उड़ाते आप मेरा मजाग उड़ा रही है मुझे आपकी फोटो नहीं खीचनी आप यहां से जा सकती है क्यों बे मेरी गलफ्रेंड से ऐसे बात करता है उसने ठीक ही दुखा है तेरा चेरा इतना खराब है तु क्या लेगा हमारी फोटोग्राफा तुझे तो मैं अभी बताता हूँ उस लड़के ने मुझे बहुत नीटा लड़की ने मेरा कैमरा तोड़ दिया मैं ये सब बरदाश्ट नहीं कर सका और मैंने इसी किले में फासी लगा कर अपनी जान दे दी और उस लड़की को मार दिया दोनों कपल अलग हो गए इसलिए मैंने उस दिन से यही सोचा कि मैं किसी भी कपल को एक नहीं होने दूँगा मैं लड़की को मार दूँगा दिखो अशोक ज़रूरी नहीं कि हम बुराई का बदला बुराई से ही दे तुम्हारे साथ जो भी हुआ वो गलत हुआ पर इन सब ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है यह तो निर्दोश है इतनी दिर में अशोक की मा वहां आ जाती है और वो अपने बेटे को समझाती है अशोक मेरे बच्चे तो इन सब को छोड़ दे अपने लोग में चला जा अपने लोग में चला जा मेरे बच्चे यह दुनिया तेरे ले नहीं है तो अपनी दुनिया में चला जा अपनी मा को देखकर अशोक की आँखों में आसु आ जाते है और वो हवा की तरह वहां से ओड़ जाता है शीतल और अंकित एक शादी अटेंट करके अपनी कार से लोट रहे थे उनकी कार उस समय एक सुनसान रास्ते से गुजर रहे थे रात के लगबग साड़ी ग्यारा बच गये थे कार में 90 का गाना बच रहा था शीतल जो गर्भवती थी वो चुपचा बैटी अंकित को गाने की धुन पर से लाते देख रहे थी अंकित अपने धुन में कार चलाता हुआ जा रहा था सभी शीतल ने अंकित को टोकते हुए कहा तुन न आजकर बिल्कुल भी रोमेंटिक नहीं रह गए हो अरे ऐसा क्यों? हम दोनों अकेले हैं, कार में हैं, सुनसान रास्ता है लेकिन मजाल है कि तुम्हारे मुझे आई लव यू निकल जाए शादी के पहले तो आई लव यू, आई लव यू इतनी बार बोलते थी कि लगता था कि तुम्हारे मुझे किसी ने टेप रिकॉर्डर रिवर्स मोड में चला दिया हो लेकिन अब अब तो आई लव यू सुने अर्सा हो जाता है शीतल की बात सुनकर अंकित कार में ब्रेक लगाता है और उसकी तरफ देखते हुए चिला कर बोलता है आई लव यू आई लव यू शीतल पागल हो गयो क्या क्यों क्या हुआ इतने जोर से सुनसान जगा में कौन बोलता है आई लव यू क्या शीतल आई लव यू बोलो तो देखत आई लव यू ना बोलो तो देखत अरे गुस्सा मतो माई लव शादी के बाद प्यार केयर में बदल जाता है और उस पर जब पत्नी प्रेगनेंट हो तो केयर और ज्यादा करनी पड़ती है इसका क्या मतलब रास्ते में बात ही ना करो अरे रात हो गई न और सुनसान जगह है इसलिए लगता है जल्बी से यहां से निकल जाओ ये कहकर अंकित ने फिर से गाड़ी को गेर में डाला और गाड़ी आगे बढ़ा दी अब इसे मुश्कित से दो-तीन किलोमीटर ही गए होंगे कि अचानक से तेज आंधी चलने लगे साथ ही जोर-जोर से बादल करशने लगे विजली भी चमकने लगे अरे, यह अचानक से मौसम कैसे खराब हो गया कभी जोरों के बारिश भी शुरू हो गए ये लो, तुम बड़ा रोमैंटिक-्रोमैंटिक कह रही थी न मौसमी हो गया पुरा रोमेंटिक वो बारिश में धीरे धीरे बढ़े जा रहे थे कभी कुछ दूर पर उन्हें एक बड़ा सा पेड गिरा दिखा और मजबूरन उन्हें गाड़ी रोकनी पड़ी यार शीतल ये तो बड़े बुरे फसे हम लोग यार वो कुछ देर उसी तरह गाड़ी में बैठे रहे बारिश अब बंद हो चुकी थे शीतल बारिश तो बंद हो गई अब इस पेड को हटाना होगा मैं तुमारी मदद करू अरे शीतल पागल हो क्या बेबी है तुमारे पेट में अंकित कार से निकल कर बाहर गया और वो पेड हटाने लगा लेकिन अचानक से आकाश में बिचली कड़ी और नीचे जमेन पर आगिरी अंकित के स्पॉट डेथ हो गई शीतल ने ये देखा तो वो भागी-भागी कार से बाहर आए लेकिन अंकित का शरीर तो पूरी तरह शांत पढ़ गया था अंकित अंकित ये क्या हो गया ये क्या हो गया अंकित सब खत्म हो गया मेरा सब खत्म हो गया मैं क्या करूँ अरे मुझे अकेला छोड़ दिया तुमने अंकेत उठो, उठो, जहती उठो मुझसे बाते करो, रोमेंटिक बाते करो, उठो अरे ऐसे कैसे जा सकते हैं तुम, तुम्हारा बेबी, तुम्हारा बेबी मैं क्या कहूंगी उसको, क्या कहूंगी मैं उसे काश की अंकित शीतल की उस गर्व भरी पुकार को सुन पाता काश की वो उसके आंसो पोच पाता लेकिन वो तो पड़ा हुआ था अचे इत मुर्दा शीतल ने किसी तरह उसकी लाश को गाड़ी में डाला फिर पेड को हटाया और खुद से ड्राइब करके घर की ओर जाने लगी वो गाड़ी तो चला रही थी लेकिन उसके आंसो रुपने का नाम ही ने ले रहे थे बारिश फिर से शुरू हो गए थी कभी कुछ दूरी पर उसे एक बुढ़ा आद्मी हाथों में लालते और एक डंडा लिये हुए दिखाई दिया वोसे काले कपने पहने हुए थे अरे इस सुनसान जगा में ये बुढ़ा आद्मी क्या कर रहा है लगता है बारिश के कारण फंस क्या है मुझे इसकी मदद कर रही हुए शीतर ने अपनी कार उस बुढ़े आद्मी के पास रोलती और कार का शीशा खोलते हुए उससे पुछा अरे बाबा इस सुनसान अंधेरी रात और इस वारिश में यहां क्या कर रहा हूँ आपको कहा जाना है चली मैं आपको छोड़े जाना तो है बहुत दूर लेकिन मैं ऐसे नहीं जा सकता क्या मतलब ऐसे नहीं जा सकता मैं भूखा हूँ बिना कुछ खाए मैं जा नहीं पाऊंगा पर मेरे पास तो खाने को कुछ भी नहीं है बाबा है तेरे पास है तुँ वो मुझे खाने को दे दे क्या बाबा तेरे पेट का बच्चा वो दे दे मुझे खाना है उसे अरे आगल हूं क्या तु दिमाग खराब है तुम्हारा मैं यहाँ पहले से परिशान हूँ, मेरे पती की मौत हो गई और तुम तुम ये बक्वास कर रहे हो बक्वास नहीं, बेदे तेरा बच्चा तब ही शीतल को लगा कि उसकी कार की सीट पर कोई औरत आकर बैठी है क्योंकि उसके कानों में उसकी चूड़ियों की आवाज आ रहे थी शीतल ने कार के शीशे में जब पीछे की सीट की और देखा तो उसने देखा कि एक भयानत चुड़ेल अंकित को अपनी गोद में लिए बैठी हुई है ये देखकर शीतल के चेहरी का रंग उड़ गया चुड़ेल बेटी जरो मत मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाने वाली तुम बस यहां से जल्दी निकलो जल्दी शीतल कुछ समझ पालती इतने में वो बुढ़ा उसकी गारी के आगया कर खड़ा हो गया और शीतल को घूर घूर कर देखने लगा मुझे अपना बच्चा खिला दे खिला दे अपने पेट का बच्चा मुझे भूट लगी है खिला दे बेटी इसकी बात मत सुन और जल्दी से निकल यहां से नहीं तो ये माल देगा तुझे चढ़ा दे अपनी गारी इस पर गारी चढ़ा दू? अरे ची कैसे हो सकता है? मैं किसी की हत्या नहीं कर सकती अरे बेटी तू समझा कर ये बुड़ा जिंदा नहीं है ये तो सालों पहले मर गया है और मरे हुए की कैसी हत्या तो देर मत कर नहीं तो सब खत्म हो जाएगा चढ़ा दे अपनी गारी इस पर चढ़ा दे शीतर लुदेर बुन में थी लेकिन पता नहीं क्यों उसके पैर उस चुड़ैल को सुनकर एक्स लीटर पर चले गए और उसने जोरों की टकर उस बुड़े को माटी बुड़ा बहुत उपर तक हवा में ओड़ गया और एक पेर की डारी पर बैठ गया और उसे घूरने लगा शीतर ने शीशे में जब उसे देखा तो उसके आथे पटी की पटी रहे गए बेटी मैंने कहा थाना वो पहले से मरा हुआ है वो कभी नहीं मर सकता तू अब तेजी से यहां से निकल क्योंकि वो बहुत गुस्ते में आ गया है और वो अब अपनी गलत शक्तियों का प्रयोग करेगा और तेरी मती को भ्रमित करेगा लेकिन तुझे रुकना नहीं है क्योंकि तु रुकी तो तेरी मौत हो जाएगी जैसे मेरी और मेरे प्रेट के बच्चे की मौत हो थी सालों पहले इसले भाग भाग यहां से अपनी रफ्तार और बढ़ा शितल कार को भगाय जा रहे थी तभी उसने देखा कि सड़क पर कई सारे छोटे छोटे बच्चे घुट्टों के बल उसकी कार के ओर चले आ रहे है ये देखकर उसके हाथ पैस पूले खितने सारे बच्चे सड़क पर कैसे आ रहे वो बच्चे नहीं है वो इस भूत का फैलाय जाल है जो तुम्हारी बुद्धी को भ्रह्म में डाल रहा है तो इन पर भी चढ़ा दे अपनी गारी नहीं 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 कर सकती ये करना पड़ेगा नहीं तो ये भूत अपने मन्सूबों में सफल हो जाएगा और जानती हो जो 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 रात बढ़ेगी इसकी ताकत बढ़ेगी इसके माया का जाल और बढ़ेगा क्योंकि ये इसका इलाका है और इसमें प्रवेश करते ही इसके माया का जाल ताकतवर हो जाता है इससे कुछ मतसूच और चढ़ा देगा रही और हाँ जो जो रोशनी होगी इसके माया खत्म भी होगी शीतल ने कार उन पर चढ़ा दे लेकिन जैसा कि उस चुड़ैल ने कहा था वो सब कुछ उस भूत का फैलाया जाल था कार के टकर के पहले वो सारे बच्चे गायब होगे उसके बाद उस बूरे भूत में और भी अपना जाल पैलाया सड़क पर अचानक एक बहुत बड़ी खाई बन गए उसे देख शीतल फिर ते डर गए मट डर वो खाई नहीं है वो उस भूत का जाल है चल निकल यहां से शीतल ने अपनी गाड़ी आगे बढ़ा दी और फिर जैसा कि उस चुडैल ने कहा था वो भी उस भूत का जाल ही था शीतल की कार फिर से तेज रफ्तार में आगे बढ़ी फिर उसने देखा कि आगे रेलबे का फाटक है और वो फाटक बंद है उसे दूर से रेल गाड़ी भी आती हुए दिखाए दी वो अपनी कार में ब्रेक लगानी वाली थी कि तबी बेटी को उसका जाल है कोई च्रेन नहीं आ रही है निकल निकल यहां से जल्दी वो बुड़ा भूत आ रहे है अपनी तेजगपी से तुझे मारने तेरे बच्चे को मारने शीतल ने अपनी कार को आगे बढ़ा दिया आगे जाकर रास्ते में उसे हाथियों का जुन्ड दिखाई दिया लेकिन चुड़ैल ने कहा कि वो सब चक्रव्यू है उस फूट का उसमें फसना मत शीतल ने गाड़ी आगे बढ़ा दिया आगे जाकर उसे रास्ते में एक गरवती ओरत दिखी जो सड़क किनारे खड़ी उसे गाड़ी रोपने को कह रहे थी बिलकुल भी मत रुकना बिलकुल नहीं ये जाल है मैं फस चुकी हो इस जाल में और अपना बच्चा खोच चुकी हूँ लेकिन तुझे नहीं फसते दूँगे नहीं फसते दूँगे तुझे शीतल गाड़ी को भगाते हुए आगे निकल गई वो गरवपती औरत वहां से गायब हो चुकी थी शीतल तेज रफ्तार से गाड़ी चलाते हुए जा रही थी अब दिन निकल आया था रोश्नी होने लगी थी मैं कब तक इस तरह भागते रहूँगी वो भूस कब तक मेरा पीछा गरता रहे का ये पूछते हुए शीतल ने जैसे ही कार के पीछे देखा तो वो चौक दे क्योंकि कार के पीछे तो कोई चुड़ैल थी ही नहीं उल्टा अंकित उसे घूर पूर कर देख रहा था ओए इतना घूर क्यों रही है बहुत देर सो गया क्या मैं इतनी देर से तो गाड़ी चला रही है शीतल अब भी आँखे फाड़े अंकित को देख रही थी अंकित तुम जिंदा हो कहीं कहीं ये भी तो उस भूत का कोई जाल नहीं जिंदा हो मतलब भूत का जाल क्या हो गया तुझे ये सब क्यामर बढ़ा रही है शीतल अंकित को अब भी गूर गूर कर देख रही थी और उस चुडैल की बातों को याद कर रही थी जब उसने कहा था कि सवेरा होते ही उस भूत का जाल समाप हो जाएगा इसका मतलब अंकित की मौत भी उस बूरी भूत का एक जाली थी ये भगवान तेरा लाख लाख शुक्रिया और शुक्रिया उस रखवाली चुडैल कर जिसने मेरे परिवार को बिखरदे से बचा लिया इस घटना को आज कई साल बीट गए है लेकिन शीतल जब भी उस घटना को याद करती है तो भीतर तक से हर जाती है